हेग इस वीडियो में मैं आपको सक्सेस्फुल स्चोरी बताने वाला हूँ या फिर आप कह सकते कि मैं आपको मोटिवेशनल स्चोरी बताने वाला हूँ यह एक बच्चे है और यह इनके फादर है उनके पिताजी का सेकेंड टीशेट बेचने का बिजनेस था तो उन्होंने अपने बच्चे को बुलाया उन्होंने अपने बच्चे से कहा कि अगर मैं तुमें एक डॉलर की टीशेट डूँगा तो तुम क्या उसे दो डॉलर में बेच सकते हो और फिर उनके बच्चे ने कहा उन्हें हाँ मैं उसे दो डॉलर में बेच के ला सकता हूँ और फिर उन्होंने वो सिकेंड टीशेट को लिया अपने फ्रेंड के घर में जाके दोया और फिर उसे बाजार में लेके गए फिर वे दिन मर बाजार में थे पर उनकी टीशेट किसी ने खरी थी नहीं पर शाम होते होते फिर एक व्यक्ति आके उनकी टीशेट दो डॉलर में पर्चेस गए पाजार से लोटकर उनोंने अपने पिता जी को बताया कि वो टीशेट उनोंने दो डलर में बेची और वो सुनके उनके पिता जी बहुत ही ज़ादा खुश हुए फिर से उन्होंने अपने बेटे को बुला और उनसे कहा कि अगर मैं तुम्हें वेसी टिशट दूँगा तो क्या तुम उसे 20 डॉलर में बेच के आ सकते हो तो फिर वो बच्चे ने कहा हाँ फिर उनके पिता जी ने उन्हें टिशट दी और उन्होंने ले ली पर उनके आगे एक प्रब्लम था कि ये टिशट को कैसे 20 डॉलर में बेचा जाए फिर वे दुकान गए और वहाँ से उन्होंने श्टिकर लेके आए और वो श्टिकर टिशट पे चिपका दी फिर वे एक अच्छे स्कूल के आगे गए टिशट बेचने के लिए और फिर एक पैरेंट्स आके उनसे टिशट 20 डॉलर में लेके गए और साथ साथ उन्हें 5 डॉलर की टिप भी दी वे फिर से अपने पिताजी के तरफ गए और उनको ये बता है और उनके पिताजी फिर से खुश हुए उनके पिताजी ने उन्हें डबल बुलाया और उनको कहा कि इस बार तुम्हें टिशट को 200 डॉलर में बेचना है पर इस बार इनके लिए यह चीज बहुत ही ज़्यादा मुश्किल थी वे दो तिन दिन रुके फिर उनको पता चला कि एक फेमस अक्ट्रिस का सेशन है तो वो वहाँ पे चले गए उन्होंने उनका सेशन होने दिया और फिर उनके पास गए और वो टिशट को वो बेचने के लिए शहर चले गए और वहाँ पे बहुत सारी बोलिया लगी और लास्ट में वो टिशट को एक आजमी ने 1200 डॉलर में खरीद लिया 200 डॉलर के लिए कहा के गए थे और 1200 डॉलर में बेच गया है हमें इसे यह सिक मिलते हैं कि कोई भी चीज नामों की नहीं हो सकती है अगर वो चीज थोड़ी बहुत हाड हो सकती है पर कोई भी चीज नामों की नहीं हो सकती अगर आपको यह मोटिवेशनल स्टोरी पसंद आओगी तो लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे और कमेंटों जरूर कीजे कैसी लगी करके